नमस्कार दोस्तों, I A S HUB पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। UPSC previous year prelims question answer discussion series का ये पहला पार्ट है। यहाँ पर हम 2017 में हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर से जितने भी क्वेश्चन आए हुए थे सबके बारे में डिस्कस करेंगे। तो 2017 में हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर से टोटल 14 क्वेश्चन आया था। पहला क्वेश्चन क्या है हम देखते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, in the context of Indian history the principle of dyarchy refer to. तो यहाँ पे डायरकी के बारे में पूछा गया है। डायरकी बेसिकली एक डबल गवर्नमेंट है। तो डायरकी इंट्रोड्यूस किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के दौरान। तो डायरकी में कहा गया था जो सब्जेक्ट जो है, सब्जेक्ट को यहाँ पे दो हिस्सों पे बांटा गया था, ठीक है। तो कुछ सब्जेक्ट यहाँ पे दे दिया गया था गवर्नर जनरल और काउंसिल के पास, और कुछ सब्जेक्ट यहाँ पे जो इंडियंस है, इंडियंस को यहाँ पे दे दिया गया था। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही होगा? तो ऑप्शन डी यहाँ पे सही होगा। Division of the subject delegated to the provinces into two categories, right. Next question क्या है हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन एक फेमस पेंटिंग के बारे में पूछा गया है, बोधिसत्व पद्मपाणि, ठीक है। तो ये वाला पेंटिंग कहाँ पे मिलता है? तो इसका सही आंसर होगा अजंता। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, who among the following were associated with the introduction of Ryotwari settlement in India during the British rule. तो इसका सही आंसर होगा अलेक्जेंडर रीड और थॉमस मुनरो, क्योंकि लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा परमानेंट सेटलमेंट इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो ऑप्शन सी जो है टू और थ्री ओनली, ये यहाँ पे सही आंसर होगा। तो 1820 पर रॉयतवारी सेटलमेंट इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है, और कॉर्नवालिस के द्वारा परमानेंट सेटलमेंट इंट्रोड्यूस किया गया था 1793 पर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, the object of Butler commission of 1927। तो यहाँ पे जो बाटलर कमेटी जो बैठाया गया था इसके पीछे मेन ऑब्जेक्टिव क्या था? तो देखिए पहले जो ब्रिटिश जो पैरामाउंट पावर था, ठीक है, तो ब्रिटिश पैरामाउंट पावर के अंदर प्रिंसली स्टेट था। तो प्रिंसली स्टेट के साथ जो पैरामाउंट पावर है, तो इनके अंदर जो रिलेशन है, रिलेशन को यहाँ पे क्लैरिफाई करने के लिए बाटलर कमेटी को यहाँ पे बैठाया गया था, ठीक है। तो improve the relationship between the government of India and Indian state, मतलब कि प्रिंसली स्टेट। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, which one of the following was a very important seaport in the Kakatiya kingdom. तो इसका सही आंसर होगा मोटुपल्ली, ठीक है। तो काकतीय किंगडम एक फेमस किंगडम था दक्षिण में, तो इसको इन्वेट किया गया था अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, और मार्को पोलो भी यहाँ पे विजिट किया था, ठीक है। तो इसका जो कैपिटल तब था वो था ओरुगालू, अभी इसका कैपिटल है वारंगल, ठीक है। तो मोटुपल्लू एक फेमस सीपोर्ट था काकतीय किंगडम के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कुछ ट्रेडिशन दिया गया है और कुछ कम्युनिटीज का नाम दिया गया है, ठीक है। तो पहला यहाँ पे जो पेयर है ये यहाँ पे है चालिया साहिब फेस्टिवल, ये सिंधियाज के द्वारा पालन किया जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पे नंदराज जाट यात्रा, ये गोंड्स के द्वारा। उसके बाद है यहाँ पे वारी वाराकारी, ठीक है, तो ये सावताल जो संथाल जो कम्युनिटी है, संथाल कम्युनिटी के द्वारा यहाँ पे पालन किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए जो ऑप्शन जो यहाँ पे जो टू और थ्री जो पेयर है, ये वाला पेयर यहाँ पे करेक्ट नहीं है, गलत है। जो यहाँ पे जो चालिया साहिब जो फेस्टिवल है ये सिंधियाज के द्वारा यहाँ पे पालन किया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है ये यहाँ पे करेक्ट होगा, वन ओनली होगा।
तो देखिए चालिया साहिब जो है ये उल्हासनगर, उल्हासनगर बेसिकली मुंबई के पास स्थित एक जगह है। तो यहाँ पे बहुत सारा सिंधेज कम्युनिटीज रहते हैं, तो इनके द्वारा जो चालिया साहिब जो फेस्टिवल है ये पालन किया जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पे नंदा देवी रथ जाट। तो उत्तराखंड, उत्तराखंड में हर एक 12 साल में एक बार ये वाला फेस्टिवल यहाँ पे पालन किया जाता है। और वारी वाराकारी, ठीक है, ये पंढरपुर जहाँ पे लॉर्ड विट्ठल देव का एक मंदिर है, लॉर्ड विट्ठल देव विष्णु का एक अवतार है। तो यहाँ पे जो पिलग्रिम जो जाते हैं, पिलग्रिम के लिए वारी वाराकारी जो फेस्टिवल है ये पालन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, with reference to the difference between the culture of Rigvedic Aryans and Indus Valley people, which of the following statement each are correct. ठीक है, तो यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिया गया है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पहला वाला जो स्टेटमेंट है, पहला वाला स्टेटमेंट में कहा गया है लड़ाई के time Rigvedic Aryans coat of mail और हेलमेट का यूज करते थे। और यहाँ पे आ, कहा गया है जो इंडस वैली सिविलाइजेशन में इसका कोई एविडेंस नहीं मिला, ऐसे ही है। ठीक है, तो क्योंकि जो इंडस वैली जो पीपल थे, इंडस वैली पीपल बेसिकली बहुत पीसफुल रहना चाहता था। ठीक है, तो यहाँ पे कोई लड़ाई का कोई एविडेंस नहीं मिला है। ठीक है, और तो ऑप्शन जो स्टेटमेंट वन जो है ये सही होगा। नेक्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पे दिया गया है Rigvedic Aryans knew gold silver and copper whereas Indus Valley people knew copper and iron. तो यहाँ पे ये वाला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि आयरन का इस्तेमाल इंडस वैली पीपल को नहीं पता था। क्लियर। और जो थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पे है, Rigvedic Aryan had domesticated the horse whereas there is no evidence of Indus Valley people having been aware of this animal. तो ये ऑप्शन सही नहीं है। ठीक है, क्योंकि जो सुरकोडा और लोथल जो साइट है यहाँ पर हॉर्स का एग्जिस्टेंस मिला है, तो यहाँ पे जो ये ओनली वन ये यहाँ पे सही होगा। ठीक है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कंसीडर द फॉलोइंग पेयर कहा गया है। ठीक है, तो तीन पेयर यहाँ पे दिया गया है। पहला पेयर है यहाँ पे Radhakant Deb, first president of British Indian Association, ये वाला पेयर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है यहाँ पे Gajulu Lakshmi Narasu Chetty, founder of the Madras Mahajana Sabha, ये वाला ऑप्शन यहाँ पे सही नहीं है। और नेक्स्ट पेयर है यहाँ पे Surendranath Banerjee, founder of the Indian Association, ये वाला पेयर यहाँ पे सही है। ठीक है, तो मद्रास महाजन सभा इसको स्थापना किया गया था 1884, 1884 पर। यहाँ पे देखिए एम भी राघवाचार्यर और जी सुब्रमण्यम अय्यर और पी आनंद चारुलुइन के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है with reference to Indian freedom struggle consider the following event. तो यहाँ पे तीन इवेंट दिया गया है और इसको क्रोनोलॉजिकली अरेंजमेंट करने के लिए कहा है। ठीक है, तो mutiny in Royal Indian Navy, इसका समयकाल था 1946। नेक्स्ट है quit India India movement launched, तो ये होगा 1942। इसके बाद है सेकेंड गोलमेल बैठक, तो इसका समयकाल होगा 1931। तो यहाँ पे क्रोनोलॉजिकली आप अरेंजमेंट कीजिए, देखिए थ्री टू वन होगा यहाँ पे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कॉन्सिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट कहा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिया गया है, तो पूछा गया है कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट होगा। तो फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पे है the Factories Act 1881 was passed with a view to fix the wages of industrial workers and to allow the workers to form trade union, ठीक है। तो यहाँ पे कहा गया है फैक्ट्रीज एक्ट 1881 में कहा गया था जो वेजेस है इसको फिक्स्ड करने के लिए, ठीक है, और जो ट्रेड यूनियन है इसको फॉर्म करने के लिए, ठीक है। तो आपको देख के ही पता रह रहा है जो ब्रिटिश एरा में ये वाला जो एक्ट है ये पास किया गया था। तो यहाँ पे क्या कहा जाएगा, जो यहाँ पे ट्रेड यूनियन स्थापना करने के लिए और यहाँ पे वेजेस क्या फिक्स्ड किया जाएगा, तो देख के ही लगता है स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। और सेकंड जो स्टेटमेंट है, सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे कहा गया है N M Lokhande was a pioneer in organising the labour movement in British India, ठीक है। तो ये वाला जो स्टेटमेंट है यहाँ पे सही होगा। देखिए फैक्ट्रीज एक्ट 1881 में कहा गया था जो, जो यहाँ पे जो वर्किंग आवर है, वर्किंग आवर को यहाँ पे एक लिमिट किया गया था, ठीक है। और इसके जो फैक्ट्रीज एक्ट 1881 के पीछे मेन जो यहाँ पे जो लक्ष्य था वो था जो यहाँ पे जो, जो यहाँ पे जो लेबर क्लास है, लेबर क्लास का जो कंडीशन है ये सुधारना, ठीक है। और नारायण मेघाजी लोखंडे, तो इनको कहा जाता है father of trade union movement in India. Next question है यहाँ पे the Trade Dispute Act of 1929 provided for. तो ये Trade Dispute Act 1929 basically provide किया गया था ये system of tribunal and a ban on strike. तो 1926 से बहुत सारा यहाँ पे भूख हड़ताल हो रहा था और बहुत सारा यहाँ पे स्ट्राइक हो रहा था, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट इसलिए जो ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट ऑफ 1929 ये यहाँ पे पास किया था, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा system of tribunal and a ban on strike. Next question यहाँ पे पूछा गया है which of the following each are famous for sun temples, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एलिमिनेशन टेक्निक इस्तेमाल करना है। देखिए 12 ज्योतिर्लिंग है, इसमें से ओमकारेश्वर जो है ये सबसे फेमस ज्योतिर्लिंग है, ये मध्य प्रदेश पर स्थित है। तो यहाँ पे तीन को आप एलिमिनेट कर दीजिए तो बचे रहेगा सिर्फ वन, तो इसका जो आंसर होगा ये होगा आरसावल्ली, ठीक है। तो ये आंध्र प्रदेश में ये विलेज स्थित है। आंध्र प्रदेश के अंदर श्रीकाकुलम एक टाउन है, श्रीकाकुलम टाउन, श्रीकाकुलम टाउन पर ये आरसावल्ली स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है with reference to the religious history of India consider the following statement. तो यहाँ पे दो स्टेटमेंट स्टेटमेंट यहाँ पे दिया गया है, पूछा गया है कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है। तो पहला वाला स्टेटमेंट यहाँ पे है सौतकर्णिका, ठीक है, and Sammitiya were the sect of Jainism. तो ये वाला स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, ठीक है। तो सतकर्णिका एंड समितिया ये बुद्धिज्म का सेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे एक फिलोसॉफी दिया गया है, ठीक है। तो श्रावस्ती Sarvastivadin, ठीक है, held that the constituent of phenomena were not wholly momentary but existed forever in a latent form. तो ये वाला फिलोसॉफी करेक्ट है, ठीक है। तो ये बुद्धिज्म का एक फिलोसॉफी है। तो सौतकर्णिका और समितिया ये बुद्धिज्म का दो सेक्ट है, और यहाँ पे श्रावस्तीवादीन ये जो फिलोसॉफी है ये भी यहाँ पे सही है, ये यहाँ पे सही है। तो यहाँ पे जो स्टेटमेंट वन है ये यहाँ पे गलत होगा, तो ऑप्शन जो यहाँ पे जो ऑप्शन बी है ये यहाँ पे सही होगा, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, with reference to Manipuri Sankirtana consider the following statement. तो यहाँ पे आ, दो तीन स्टेटमेंट दिया गया है, पूछा गया है कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है। It is a song and dance performance, ये वाला यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है यहाँ पे cymbals are the only musical instrument, तो यहाँ पे देखिए ओनली है, एक्सट्रीम, तो यहाँ पे ही फंसा दिया गया है, ठीक है। तो only musical instrument use in the performance, सिर्फ सिंबल नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे ड्रम्स का भी यूज किया जाता है। सिंबल्स क्या होता है? सिंबल्स मतलब मार्बल या फिर स्टोन, स्टोन को एक साथ, और फिर आ, कोई भी आप मतलब स्टोन ही होता है, ठीक है। बेसिकली सिंबल क्या होता है? स्टोन या फिर मार्बल, इसको एक साथ बजाया जाता है, इसको क्या कहा जाता है? सिंबल्स, ठीक है। तो यहाँ पे ड्रम्स का भी यूज किया जाता है। It is perform to narrate the life and deeds of Lord Krishna, ये भी यहाँ पे सही है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन और जो स्टेटमेंट वन है और थ्री है यहाँ पे सही होगा। तो देखिए जो यहाँ पे जो मणिपुरी संकीर्तना है ये एक बेसिकली रिचुअल सिंगिंग है, तो इसको जो ड्रामिंग के साथ यहाँ पे जो, जो है यहाँ पे सिंबल भी होता है यहाँ पे, और ये यहाँ पे ड्रामिंग के साथ परफॉर्म किया जाता है, ठीक है। बेसिकली ये टेंपल पर होता है, कभी-कभी घर में भी कोई करता है यहाँ पे। और ये बेसिकली जो, जो कृष्ण भगवान है, कृष्ण भगवान का जो स्टोरी है इसको नैरेट किया जाता है, ठीक है। तो बेसिकली ये वैष्णवा कम्युनिटी से जो, जो लोग बिलोंग करते हैं उन लोग के ये, ये वाला जो संकीर्तना, मणिपुर संकीर्तना जो है ये इसको पालन करता है, ठीक है। तो ये यूनेस्को का एक इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज जो दिसंबर 23 में न्यूज में आया था, तो इसमें ये शामिल किया गया था, इसलिए ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था। तो अब देख रहे हैं 2017 मतलब कि 2013 का जो करंट अफेयर्स था वो 2017 में पूछा जा रहा है, ठीक है। तो पास्ट ईयर जो, जो करंट अफेयर्स है वो भी यूपीएससी पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Thank you.